नमस्कार, एक बार फिर से हम स्वागत करते हैं आपका। हम लोग मित्रों आज बात करने वाले हैं Telnet के बारे में। किसके बारे में बात करने वाले हैं? Telnet के बारे में बात करने हैं। एक ही बहुत ही अच्छा प्रोटोकॉल है, क्योंकि हम प्रोटोकॉल की सीरीज देख रहे हैं, प्रोटोकॉल्स की बात कर रहे हैं अभी। तो मैं आप लोगों को बताऊं कि Telnet एक बहुत ही अच्छा प्रोटोकॉल है जिसके बारे में हम लोग चर्चा करने वाले हैं। कंप्लीट Telnet का स्टडी करेंगे इस छोटे से वीडियो के माध्यम से। आप लोग बस आखिरी तक वीडियो को देखते रहिए। तो मैं बात कर रहा हूं ratnakar upadhyay और आप देख रहे हैं uniqueonlineguru चैनल। चलिए मित्रों कुछ अच्छा सीखते हैं। दोस्तों हम लोग बात करने वाले हैं Telnet के बारे में। किसके बारे में बात करने हैं? Telnet. Telnet यानी टर्मिनल नेटवर्क। ध्यान से हमारी बात समझिए, इसका मतलब क्या होता है? टर्मिनल नेटवर्क। टर्मिनल नेटवर्क के बारे में हम लोग बात कर रहे हैं अभी। यानी मतलब क्या हुआ कि सीधा सा फंडा हमारा आप लोग समझ लीजिए कि Telnet का मतलब होता है टू एक्सेस रिमोट मशीन। क्या है? To access remote machine over the internet. To access remote machine over the internet. आप एक मशीन को, एक मशीन को रिमोट मशीन से जब कनेक्ट कराते हैं, जब एक मशीन को रिमोट मशीन से जब कनेक्शन देते हैं, स्टैब्लिश करते हैं, किसके माध्यम से? टीसीपीआईपी। किसके माध्यम से भाई? टीसीपीआईपी के माध्यम से आप क्या करते हैं? रिमोट मशीन को कनेक्ट कर देते हैं। देखिए एक्चुअली में ये हमारा प्रोटोकॉल क्या है, इसका डिफिनेशन हम लोग एक छोटे से डिफिनेशन जान लेते हैं, फिर इसको हम लोग समझते हैं। देखिए Telnet is a development, Telnet developed in 1969, यानी 1969 में हमारा डेवलप्ड किया गया। इट इज ए प्रोटोकॉल, ये हमारा प्रोटोकॉल है। प्रोटोकॉल आप लोग जानते हैं क्या होता है। प्रोटोकॉल मतलब होता है सेट ऑफ रूल्स। क्या होता है भाई? Set of rules. तो इट इज ए प्रोटोकॉल, देखिए that provides a command line interface. या करता क्या करता है ये? एक कमांड लाइन इंटरफेस को प्रोवाइड करता है for communication with remote device. सीधी सी बात समझिए, मैंने आप लोगों को बताया कि रिमोट डिवाइस से कनेक्ट करने के लिए, तो ये कम्युनिकेशन करता है with remote device. Server telnet, telnet type network, मतलब क्या हुआ कि जो इसका सर्वर होता है वो क्या करता है, रिमोट से कनेक्ट कर लेता है, कोई डिवाइस से कनेक्ट कर लेता है। Telnet is a telnet tele type network, मतलब क्या हुआ, Telnet हमारा टेले टाइप का नेटवर्क होता है। आप जब भी किसी मशीन से, ध्यान से हमारी बात समझ लीजिए, आप जब भी किसी मशीन से किसी मशीन को रिमोट मशीन से कनेक्शन देते हैं, क्या मतलब है, किसी भी रिमोट मशीन को, ध्यान से हमारी बात समझ लीजिए, आप किसी भी मशीन को रिमोट मशीन से जब कनेक्शन देते हैं, किसके थ्रू, जब उसको स्टैब्लिश कर लेते हैं हम लोग, तो उसको हम लोग क्या कहते हैं, Telnet Protocol कहते हैं। किसके थ्रू देते हैं, टीसीपी आईपी, यानी कि हमारा ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल, और आईपी का मतलब क्या होता है, इंटरनेट प्रोटोकॉल। इन दोनों के माध्यम से जब हम किसी भी एक मशीन को नेटवर्क देते हैं, किसके थ्रू, रिमोट के थ्रू। किसके थ्रू हम लोग देते हैं, रिमोट के थ्रू, तो उसको हम लोग क्या कहते हैं, Telnet कहते हैं। तो यह भी हमारा एक प्रकार का क्या होता है, प्रोटोकॉल होता है। प्रोटोकॉल के सीरीज में हमने Telnet देख लिया। अब एक बार बता दीजिए, मान लीजिए क्या पहले के समय में क्या था कि जब आप किसी एक कमरे में काम करते हैं तो दूसरे कमरे का काम करने के लिए हमारे पास कोई रिमोट होना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल की बात करें तो आप लोगों के समय में क्या है, इंटरनेट काम कर रहे हो, कंप्यूटर की बात हुई, एलईडी की बात हुई, एलसीडी की बात हुई, कुछ भी, कोई भी प्रोजेक्टर की बात हो गई, फैन की बात हुआ, कुछ भी, तो सारी चीजें आजकल रिमोट कंट्रोल है। तो हमारे इंटरनेट बेस्ड पे भी जो रिमोट कंट्रोल का काम करता है, जो हमारा Telnet का काम करता है, जो टेलीटाइप नेटवर्क होता है, उसको हम लोग क्या कहते हैं, Telnet कहते हैं। क्लियर सबको? क्या कहते हैं उसको हम लोग, Telnet कहते हैं। तो ये हमारा पूरा है Telnet कंप्लीट वीडियो आप लोग देख रहे हैं। बाकी आप लोगों को कोई अगर प्रॉब्लम होती है, आप लोगों को कोई सुझाव देना है तो आप लोग कमेंट जरूर करिए, हम आपके कमेंट की प्रतीक्षा करते हैं। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई तो आप लोग एक बार लाइक से सब्सक्राइब जरूर करेंगे। इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।